जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे, तैयारी आपकी अच्छी चल रही होगी। एग्जाम्स के लास्ट टाइम है, प्रिपरेशन का आपका आखिरी कुछ आ, दिन बचे हैं तैयारी की, थोड़ा सा टेंस होंगे जो कि वाजिब है, जो कि लाजमी है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम क्या करेंगे आपको, जैसे 2023 में जो सेक्शन ए के सवाल आपसे पूछे गए थे अवध यूनिवर्सिटी के बीएड Second year के PAPER-1 में, शैक्षिक प्रशासन प्रबंधन और पर्यावरणीय शिक्षा, educational administration management and environmental studies, तो लास्ट ईयर के जो क्वेश्चन पूछे गए थे Sec-A के, उन 10 के हम आंसर्स देखेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको एक बता दूं, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, ये वीडियो, ठीक है, इसमें पिछले 6 सालों में जितने सवाल Sec-A के पूछे गए थे ना, उन सबको हमने कराया था। और जब इस 6 सालों के Sec-A के सारे सवाल कराने के बाद, चूँकि 2022 तक ही हमारे पास अवेलेबल था, तो जो 2022 तक अब तक जितने भी Sec-A के सवाल पूछे गए थे उसको हमने इस वीडियो में कराया था। तो उनके ही उन्हीं में से जो 2023 में पेपर आए थे उन्हीं में से वो 10 क्वेश्चन बने थे, 10 के 10 क्वेश्चन उन्हीं में से बने थे, ठीक है। तो एक बार उन 10 क्वेश्चंस को देख लेंगे और मैं डिस्क्रिप्शन में क्या करूँगा, आपको इस वीडियो का लिंक दे दूंगा जहाँ पे हमने पिछले 6 साल के कराए थे, ठीक है, आप उसको देख लेंगे। आप यकीन मानिए 10 में से तो 9 की गारंटी है, 10 में से 10 भी आ सकता है, बट 9 की गारंटी है। जैसे क्या हुआ, कभी कुछ बदल देगा, जैसे कभी कभी चेयर, इग्नू के चेयरमैन पूछ देंगे आपसे, कभी एनसीईआरटी के चेयरमैन पूछ देंगे। तो उन 6 सालों के जब आप कर लेंगे ना, तो उन्हीं में से 10 सवाल आपसे बनते हैं, थोड़ा बहुत इधर रहता है बट हो जाता है 10 सवाल, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और आपको बताया कि 10 सवाल 10 नंबर के होते हैं, एक एक नंबर के पूछे जाते हैं। तो पिछले साल जो पूछे गए थे उन 10 सवालों को देख लेंगे। इस वीडियो को छोटी सी हम थोड़ी देर में ख़त्म करेंगे, फिर उसके बाद आप जाके पिछले 6 सालों को देख लीजिएगा, वहाँ पे लगभग 40 से 50 सवाल होंगे एक एक नंबर के, बहुत ही आसानी से आप कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में वीडियो को लिंक दे दूंगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और सबसे पहला सवाल आपका पूछा गया था 2023 के Sec-A में, BEd second year first paper educational administration management and environmental studies में शैक्षिक प्रशासन को परिभाषित कीजिए। जब देखिए एक नंबर में इस तरीके के सवाल आपसे पूछता है तो आपके पास अपने तरीके से लिखने के लिए कुछ ज़्यादा रहता नहीं है, क्योंकि एक नंबर में आपको करना क्या है, एक परिभाषा देना है। तो अगर आपका एक बड़ा डेफिनेशन आता है तो दे सकते हैं, अदरवाइज दो। लेकिन ये जो डेफिनेशन दीजिएगा, कोशिश करिएगा किसी को कोट करके दीजिएगा एज इट इज़, जैसे किसी ने कहा था वैसे। तो मार्स एंड रॉस ने कहा था, छात्रों के विकास को अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर करना एवं अध्यापकों की सहायता से समूहों के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु उन्हें संसाधन या साधनों की ओर प्रेरित करना ही क्या कहलाता है, शैक्षिक प्रशासन कहलाता है। तो जिन जिस तरीके से इन्होंने डिफाइन किया था वैसे ही आपको लिख देना है। एक और छोटी सी परिभाषा लिखना चाहे तो लिख दीजिएगा। विस और रफनर ने कहा था कि शैक्षिक प्रशासन वह प्रक्रिया है, Educational Administration है ना, वो प्रोसेस है जिसके द्वारा शिक्षा के लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त किया जा सकता है।
दो परिभाषा आपने लिख दिया, बहुत है, एक नंबर के लिए बहुत है, ठीक है। चलिए मैं एक वीडियो बना के समझाऊंगा कि एक नंबर में आपको कितना टाइम देना है, कितना पेज देना है, बट यहाँ से भी आपको एक आइडिया हो जाएगा। कोशिश करिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा एक पेज में दो सेक्शन ए का क्वेश्चन करिएगा, ठीक। विद्यालय प्रबंधन का अर्थ क्या होता है, स्कूल मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट, संप्रत्यय, अर्थ, इस तरीके से सवाल पूछता है। तो 2023 में आपसे पूछा था कि विद्यालय प्रबंधन का संप्रत्यय क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, तो अर्थ उसका लिखिए। विद्यालय प्रबंधन को इस प्रकार से परिभाषित किया जाता है। देखिए ज़्यादा आप थियरी मत समझिए, ये पूरा सब्जेक्ट ऐसा ना कि जिसका सेक्शन ए बिना अगर आप कुछ नहीं पढ़े हैं बट थोड़ा सा जनरल आप मेरी वीडियोस देख लें या डिस्कशन कर लें, समझ में आ जाएगा। स्कूल मैनेजमेंट, आप मान लीजिए किसी स्कूल में अगर पढ़ा रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो जिस कॉलेज में है उसमें एक मैनेजमेंट टीम होती है। वो मैनेजमेंट में मैनेजर सर होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, कहीं कहीं सेक्रेटरी होते हैं, लाइब्रेरियन होता है। तो ये लोग क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। किन चीज़ों का मैनेज करते हैं, जो भी हमारे टीचिंग स्टाफ है उनका, जो भी हमारे पास संसाधन है, चाहे वो भौतिक हो सकते हैं चाहे वो मानविक हो सकते हैं, वो फिजिकल संसाधन रिसोर्सेज हो सकते हैं या ह्यूमन रिसोर्सेज, इन दोनों को एक्टिवली काम करने के लिए क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। That's it. Library काम करे, किताबें अवेलेबल हो, सही से स्कूल चले, टाइम से स्कूल ओपन हो, ठीक है, टीचर आए अच्छे से पढ़ाएं, टाइम से कोर्स पूरा करें, यही काम तो करता है मैनेजमेंट। स्कूल से बच्चों को फीस लेना, तो यही काम तो करता है। तो स्कूल मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट क्या है, बस यहीं से आपको लिख देना है। अब थोड़ा सा हिंदी जैसे ना किताबों में कैसे सजा के लिखते हैं, तो स्कूल प्रबंधन को इस प्रकार से परिभाषित किया जाता है कि विद्यालय प्रबंधन की एक विशेष प्रक्रिया है। विद्यालय प्रबंधन क्या है, एक विशेष प्रक्रिया है जिसका कार्य विद्यालय के मानवीय एक भौतिक संसाधन, मानव रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्सेज का मतलब teacher, staff, watchman, cleaning staff, ये सारे लोग। भौतिक संसाधन का मतलब black board, study materials, library, canteen, ये सारी चीज़ें। गतिशील संगठन इकाई के रूप में परिवर्तित करना है, ऐसे एक्टिव ना एक कोऑपरेट करके दोनों चले, अच्छे से चले, एक्टिव चले, जिसका उद्देश्य की पूर्ति हेतु इस प्रकार कार्य किया जा सके जिनके लिए प्रबंधन किया जा रहा है। जिस काम के लिए इन चीज़ों को लाया गया वो उस वह काम करें, इस तरीके से आपको मैनेज करना है। अर्थात छात्रों तथा छात्राओं के, के लिए उन्हें संतुष्टि प्राप्त हो सके जो कार्य कर रहे हैं, उनमें उच्च नैतिक स्तर बनाए रखने हेतु उत्तरदायित्व निभाने की भावना बनी रहे। ये बहुत ज़्यादा हिंदी हो गया तो इतना आपको हिंदी नहीं समझ, अपने तरीके से लिखना है कि ह्यूमन रिसोर्सेज और, अ, फिजिकल रिसोर्सेज को इस तरीके से मैनेज करना, इस तरीके से यूज करना कि शिक्षा के उद्देश्यों को बेहतर तरीके से प्राप्त कर सके, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उन्हें सेटिस्फाई हो सके, उनकी जो भी ज़रूरतें हैं और रिक्वायरमेंट उन्हें पूरा कर सके। स्कूल मैनेजमेंट क्या करता है, इन सारी चीज़ों को मैनेज करता है और उन्हें कोऑपरेटिव तरीके से एक्टिवली काम कराता है, ठीक है, बहुत अच्छा। तीसरा आपसे पूछा गया था दोस्तों कि पर्यावरण शिक्षा क्या है, व्हाट इज इन्वायरमेंटल एजुकेशन। ये एक ऐसा टॉपिक है क्लास सिक्स से आप पढ़ते आ रहे हैं। पर्यावरण शिक्षा क्या होता है दोस्तों, हमें पर्यावरण के प्रति, हमारे इन्वायरमेंट के प्रति हमें अवेयर करता है, हमें जागरूक करता है, हमें पर्यावरण को कैसे बचाना है, पर्यावरण को कैसे सुरक्षित रखना है, पर्यावरण को कैसे बेहतर बनाना है, पर्यावरण को कैसे प्रदूषित होने से बचाना है, किस लिए, हमारे आने वाले जीवन के लिए, हमारे आने वाले स्वास्थ्य के लिए, हमारे अपने धरती के लिए, अपने देश और दुनिया के लिए, ठीक है। तो पर्यावरण शिक्षा क्या है भाई? पर्यावरण शिक्षा एक सरल अर्थ वह शिक्षा है जो हमें अपने संरक्षण, खुद के संरक्षण, गुणवत्ता, संवर्धन और सुधार की व्याख्या करती है। हमें बताती है कि हम कैसे, पर्यावरण शिक्षा हमें क्या करती है भाई, हमें बताती है कि हम कैसे अपने आप को और बेहतर तरीके से जी सकते हैं, कैसे हम सीख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने आ, कुछ खा के प्लास्टिक इधर फेंक दिया, कुछ उधर फेंक दिया। पर्यावरण शिक्षा हमें बताया गया कि ये प्लास्टिक कितनी नुकसानदेह है, हमें ऐसे वैसे नहीं फेंकना चाहिए, हमें इसका सही इस्तेमाल करना चाहिए, पेड़ों को नहीं काटना चाहिए। और ये सब शिक्षा क्यों क्या करती है भाई? मनुष्य प्रकृति से सीखे, प्रकृति के अनुसार अपने आप को ढाले और प्रकृति को प्रदूषित करने से बजाय बचाए, उनका संरक्षण करे। प्र, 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 प्रकृति को, नेचर को आप पॉल्यूट करने के बजाय आप उसको संरक्षण करें, उसको सेव करें, उसको बेहतर बनाएं। यही चेतना हमें पर्यावरण शिक्षा से मिलती है। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जो खुद आप लिख सकते हैं। पर्यावरण शिक्षा वास्तव में मानव द्वारा प्रकृति के प्रति अत्याचारों की शिक्षा का बोध कराती है, हमें समझाती है, हम समझाती है, हमें बोध कराती है, हमें अंडरस्टैंडिंग कराती है कि हम प्रकृति के प्रति कितने अत्याचारी हैं और वास्तव में हमें अत्याचारी हैं। देखो, पहले मैंने घूमने का शौकीन नहीं था, मगर लाइफ में एक बार मुझे मनाली जाने का मौका मिला। मैं इसलिए तब से कहता हूँ कि इंसान को कभी-कभी घूमना चाहिए। हाँ, वहाँ जाके हमने देखा कि आप वहाँ जाओ, जैसे कश्मीर चले जाओ, मनाली चले जाओ, नैनीताल चले जाओ, यहाँ पे बहुत आपको बड़ी बिल्डिंगें नहीं, नेचर को ही आपको फील करने का मौका मिलेगा। और हमने नेचर, हमारे पास ऐसा है ना, नेचर हम हमें हील कर सकता है, लेकिन हमने नेचर को इतना ख़राब कर दिया कि नेचर अब अपने आप को नहीं हील कर पा रहा है। बाकी नेचर, प्रकृति ऐसी चीज़ है, आप मनाली में चले जाओ, मैं वहाँ पे गया था, आपको हॉस्पिटल्स कम दिखाई देंगे, आपको मेडिकल स्टोर कम दिखाई देगा, वहाँ के लोग बहुत फिट दिखाई देंगे और अच्छे तरीके से उनके ऊपर बॉडी हर, क्योंकि वो नेचर में जी रहे हैं, वो प्रकृति में जी रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, प्रकृति के प्रति अत्याचार करते हैं, ठीक है। तो यही पर्यावरण शिक्षा हमें इस बात का ज्ञान कराती है, हमें बोध कराती है कि हमें प्रकृति को कैसे बेहतर बताना है, सावधान रहने के लिए मानव को तैयार करती है, ठीक है। देखो ये एक ऐसा टॉपिक है ना, ये सारे ऐसे सवाल हैं जो आप आसानी से लिख सकते हैं। तो बस हम इसलिए कोशिश कर रहे हैं कि बात करते हुए चले जाएं, बात करते हुए चलेंगे, समझ में भी आ जाएगी और वीडियो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी लगेगा। और पता नहीं क्यों मुझे आप लोगों से बात करना अच्छा लगता है, शायद इसीलिए मैंने चैनल का नाम Janetalk रखा था, क्योंकि मुझे बातें करना पसंद है। अब अगला सवाल पूछा था, योग का महत्व क्या है। योग, योगा करते हैं आप लोग? मैं तो करता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है योगा करना, ठीक है। हाँ जी, तो इंपॉर्टेंस ऑफ योग क्या है? योग स्वस्थ जीवन में व्यतीत करने की कला है। वे योग क्या है भाई? स्वस्थ, स्वस्थ जीवन व्यतीत कला है, ऑब्वियस सी बात है, एक आर्ट है। आप अपना जीवन ही स्वस्थ व्यतीत करें, इससे अच्छी चीज़ क्या होगी। योग करने का मकसद आत्मज्ञान की प्राप्ति तथा सभी प्रकार के शारीरिक परेशानियों से दूर करना है। योग मनुष्य के मन और आत्मा की अनंत क्षमताओं को बढ़ाकर आत्मज्ञान की प्राप्ति कराता है। वाह, ये, ये बड़ा अच्छा जो भी लिखा है, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट यहाँ पे लिखा है। खैर हम नहीं लिखा है, आजकल तो कुछ लोग <laughs> खैर कोई बात नहीं। हाँ जी, तो योग के कुछ लाभ हैं, जैसे मन की शांति, तनाव मुक्त जीवन, शरीर में थकान की कमी, रोग मुक्त शरीर, वजन पे काबू। इस तरीके से क्या है भाई, योग के लाभ है। तो योग का महत्व आप यहाँ से लिख सकते हैं कि योग कितना इंपॉर्टेंट है आपके जीवन में। खुश? चलिए खुश है। ये बॉयज़ के साथ प्रॉब्लम है, पता नहीं कि थोड़ी देर बाद अपने आप हाथ खींचा चला जाता है। हाँ जी, हाँ, स्वास्थ्य शिक्षा की अवधारणा, ये सवाल, ये आपको लग रहा होगा कि मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, नहीं, ये सवाल है भाई आपके 2023 में पूछे गए थे, ठीक है। स्वस्थ शिक्षा की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ हेल्थ एजुकेशन। स्वास्थ्य शिक्षा क्या है? जैसे पर्यावरण शिक्षा में पर्यावरण की जानकारी देती है, वैसे स्वास्थ्य शिक्षा में स्वास्थ्य की जानकारी देती है। कभी-कभी इसको हाइजीन करके पूछा जाता है कि हाइजीन से आप क्या समझते हैं। देखिए, स्वास्थ्य शिक्षा वो अभियान है जो जनसाधारण को एक ऐसे ज्ञान व आदतें सीखने में सहायता प्रदान करता है जिससे वह स्वस्थ रह सके। स्वस्थ शिक्षा से जनसाधारण जीवन बदलती है, सॉरी बदलती हुई अवस्थाओं में स्वस्थ रहने की समस्या का धैर्य से सामना करना सिखाती है। स्वस्थ शिक्षा वह शिक्षा है जो स्वास्थ्य संबंधी आवश्यकताओं की पहचान कर और उन्हें आवश्यकताओं से मेल खाते उचित व्यवहार को सुझाने। कहने का मतलब स्वास्थ्य शिक्षा वो है भाई जो हमें स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करती है, हमें स्वस्थ रहना सिखाती है, हम अपने आप को कैसे स्वस्थ रख सकते हैं ये ज्ञान कराती है, स्वास्थ्य कितना जरूरी है ये बताती है, और वो चीज़ें जो हमारे स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं उनका ज्ञान कराती हैं, और अच्छी चीज़ें जो हमारे स्वास्थ्य को बेहतर प्रभावित करती हैं उन्हें अनुसरण करने, उन्हें पाल-, पालन करने, उन्हें फॉलो करने, उन्हें एक्सेप्ट करने की शिक्षा देती है। और वो वस्तुएं, वो आदतें, वो चीज़ें जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है उन्हें दूर रहने का सुझाव देती है, शिक्षा देती है, ज्ञान कराती है। So this is all about स्वास्थ्य शिक्षा, हेल्थ एजुकेशन। वो टॉपिक है जो आप आसानी से लिख सकते हैं। एक सवाल आपसे पूछा था कि टाइम टेबल का क्या महत्व है, समय सारणी का क्या महत्व है। चलिए, समय सारणी, टाइम टेबल अगर ना हो, लाइफ में भी टाइम टेबल होना बहुत ज़रूरी है। हालांकि टाइम टेबल हम बनाते हैं लेकिन फॉलो नहीं कर पाते, लेकिन फॉलो करना चाहिए। स्कूल के टाइम टेबल की अगर हम बात करें तो उससे क्या फ़ायदे हैं टाइम टेबल। देखिए, विद्यालय के कार्यक्रमों का ज्ञान आपको पता रहेगा कि कब क्या कौन सा क्लास होने वाला है। आपको विद्यालय के सारे कार्यक्रम पता होंगे कि कब स्कूल खुलेगा, कब छुट्टी होगी, कब लंच होगी, कब फर्स्ट पीरियड, ये सारी चीज़ें पता होती हैं। निरीक्षण की सुविधा, अगर कोई सुपरवाइजर आ रहा है, कोई निरीक्षण करना चाहता है तो वो आसानी से कर सकता है। कार्य वितरण में समानता होगी, हमारे पास टाइम टेबल होगा कि इस टीचर का क्लास ये है, ये है, ये है, तो हमें कार्य वितरण में आसानी होगी। ऐसा नहीं होगी एक ही समय पर, समय पर सब पे हमने एक ही टीचर को ज़्यादा काम दे दिया, तो इस तरीके से क्या होगी, फ़ायदा होगी। थकान एवं स्थिरता की कमी, नैतिक गुणों का विकास। नैतिक गुणों का विकास का मतलब जैसे मान लीजिए आपने केवल पढ़ाना ही नहीं है, बच्चों को बीच में खेल, गेम पीरियड, ये सारी चीज़ें देनी है। समय व श्रम की बचत, समय व श्रम की बचत, कार्य कुशलता में वृद्धि, इफेक्टिवली आपका कार्य हो जाता है। यार मैं इससे कुछ ज़्यादा ही परेशान हो गया, राइट? एक सेकेंड, हाँ चलो ठीक है। वैसे you should be focus here, right? Just focus on the content. चलो ल-, अ, तीन और सवाल बचे हैं। संक्रमण रोग क्या है, इन्फेक्टियस डिजीज क्या होती है। देखिए, संक्रामक वो रोग जो एक दूसरे से फैलती है, जैसे कि कोरोना हो गया था अभी, वो उसमें हम क्या थे, एक दूसरे से मेंटेन करते थे डिस्टेंसिंग। देखिए, संक्रामक रोग का तात्पर्य ऐसे रोग से जो एक इंसान या एक जीव से दूसरे इंसान या दूसरे जीव में फैलते हैं। इस प्रकार के रोग किसी न किसी रोग जनित कारक रोगाणु जैसे प्रोटोजोआ, यीस्ट, बैक्टीरिया, वायरस इत्यादि के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलकर उसे संक्रमित करते हैं। एग्जाम्पल मलेरिया, टाइफाइड, चेचक, इन्फ्लुएंजा आदि संक्रामक रोगों के उदाहरण हैं। तो एक जीव से दूसरे जीव में फैलने वाले रोग संक्रामक रोग कहलाते हैं। इस तरीके से आप लिख देंगे, एक नंबर के लिए काफ़ी है।
ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पोस्ट कार्ब क्या होता है? देखिए, लूथर गुलिक और उर्विक ने एक हमें कॉन्सेप्ट दिया था शैक्षिक प्रशासन का कि वो इन चरणों से होता है। वो आप चाहे तो उसका सिद्धांत कह लीजिए, चाहे तो उसके स्टेप कह लीजिए, चाहे तो उसको स्कोप कह लीजिए। पोस्ट कार्ब दोस्तों, किसी भी प्रशासन में पोस्ट कार्ब क्या है, एक प्रमुख रूप भूमिका निभाती है। वास्तव में पोस्ट कार्ब होता क्या है? P stand for planning, organisation, staffing, directing, coordinating, reporting and budgeting. नियोजन, संगठन, कर्मचारी, स्टाफिंग का मतलब कर्मचारी, निर्देशन, समन्वय, प्रतिवेदन तथा बजट। ये पोस्ट कार्ब का फुल फॉर्म है और अक्सर सवाल आपसे पूछता है, कभी-कभी आठ नंबर में ही पूछता है। तो आप क्या करेंगे, हर एक चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे। शैक्षिक प्रशासन का ये हिस्सा है, you know, एक स्टेप है, ये स्कोप कह लीजिए कि ये शैक्षिक प्रशासन की एक क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में शैक्षिक प्रशासन कार्य करता है। प्लानिंग करना, किसी चीज़ को प्लान करना, ऑर्गेनाइज करना, उसके लिए ज़रूरत व्यक्तियों की भर्ती करना या वो टीम बनाना, फिर निर्देशित करना, डायरेक्ट करना, फिर कोऑर्डिनेट कराना एक दूसरे से, फिर जो आपने रिजल्ट निकाला, जो आपका आउटपुट हुआ उसको रिपोर्ट करना, फिर अगर बजट की व्यवस्था हो तो बजट करना। शैक्षिक प्रशासन का ये क्या है, एक स्टेप है। पोस्ट पोस्ट का बड़ा इंपॉर्टेंट है, सवाल अक्सर अक्सर आपसे पूछता रहता है, पूछता है, ये वाला तो इंपॉर्टेंट है, ये आपके पेपर में लिख के आपको आना है। नौवां सवाल था कि इग्नू की परि, इग्नू का फुल फॉर्म बता दीजिए बस। तो Indira Gandhi National Open University known as IGNOU, और ये क्या है भाई, central university located at New Delhi. तो ये क्या है, एक इग्नू। बस यहाँ पे फुल नेम पूछा था तो आपको और ज़्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, एक नंबर में ऐसे ही कहा था कि पूरा नाम बता दीजिए। दसवां सवाल दोस्तों, एक अच्छे पर्यवेक्षक सुपरवाइजर, जो सुपरवाइजर होते हैं जो आप चेक करने आते हैं, तो उनके क्वालिटीज़ पूछ रहे हैं। तकनीकी ज्ञान होना चाहिए उनको, खुद इस बात का ज्ञान होना चाहिए। संवाद करने की क्षमता, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, सुनने की भी क्षमता होनी चाहिए, तीव्र मेमोरी, मतलब ठीक है, अच्छी खासी मेमोरी होनी चाहिए, उनको चीज़ों को समझना चाहिए। सहकारिता को सुरक्षित करने की क्षमता, सहकारिता को सुरक्षित मतलब साथ काम करने को, ये इस चीज़ को वो बढ़ावा दे, इस चीज़ को सुरक्षित करे। क्रमबद्ध सोच, प्रोग्रेसिव थॉट कह सकते हैं, प्रोग्रेसिव उनकी सोच होनी चाहिए। तो ये वो दस सवाल थे जो आपके 2023 में पूछे गए थे। Thank you so much for watching. It's Jane Alam. You can follow me on Instagram. I mean, मैं बहुत रेयरली अपना नाम बताता हूँ या फिर अपने सोशल मीडिया पहचान बताता हूँ, और बहुत रेयरली क्या लास्ट में कहता हूँ। लेकिन वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब जाइए मत, अभी कुछ बातें और करनी है। इतना जल्द, इतनी भी जल्दी क्या है, ऐसी क्या जल्दी जाने की, अभी ना जाओ यूँ छोड़ के। अच्छा चलो बस करो भाई, बहुत गाने हो रहे हैं। हाँ जी, तो मैं बस आपसे ये कह रहा था, पढ़िए, टेंशन मत लीजिए। और मैं इसीलिए वीडियोस बना देता हूँ, इसीलिए आपको, सॉरी एक एक सेकंड, इसको ज़रा क्लियर कर लूँ, ठीक है। आ, चलो फिर बात करेंगे ना आपसे, बात कहाँ जा रहे हैं आप लोग। हाँ जी, हाँ तो मैं ये कह रहा था, मैं इसलिए वीडियो बना देता हूँ क्योंकि जब मैं सेकेंड ईयर में था, जब बीएड में था, तो एग्ज़ाम टाइम पे थोड़ा सा प्रेशर आ ही जाता है। मगर मगर आजकल के स्टूडेंट ऐसे हैं ना कि अब एग्ज़ाम के समय भी डर नहीं लगता, वो ना वो डर ही निकल गई है, क्योंकि इतना आपको कॉन्फिडेंट है अपने ऊपर कि कुछ भी आएगा तो आप एग्ज़ाम में लिख देंगे।
अच्छी बात है, आत्मविश्वास होना चाहिए। तो ये अच्छी बात है, मैं इसकी अप्रिशिएट करता हूँ। मैं इसलिए आ जाता हूँ आपसे कि कहीं आप बिल्कुल ही ना छोड़ देना, बिल्कुल ही ना भूल जाएं कि हमें पेपर देना है, इसलिए बीच बीच में आ जाता हूँ आपको याद कराने के लिए, आपको पेपर देना है। तो हमने इस वीडियो में 10 सवाल देखे हैं, ये 10 सवाल हैं, इसी से संबंधित सवाल आपसे पूछे जाते हैं। बाकी हम, मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि ये वो वीडियो है जहाँ पे इससे पहले 6 सालों में जितने भी सवाल पूछे गए हैं, 2023 तक, 17 से लेकर 23 तक जितने भी आपसे सवाल पूछे गए हैं, उसको हमने शॉर्ट ए में देखा है, शॉर्ट ए के सवाल को हमने देखा है। उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, इस वीडियो को भी देख लीजिएगा, सेक्शन ए का टेंशन आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि संडे को एक मैराथन क्लास लूँ जिसमें सेक्शन बी और सेक्शन सी के इस पूरे सब्जेक्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल बन सकते हैं, मतलब एक ऐसा वीडियो जिसके बाद आपको कुछ देखना ना पड़े, मैं वो बना दूंगा। हालांकि एक ये वीडियो हमने बनाया था, डिस्क्रिप्शन में देखिए, डिस्क्रिप्शन आप चेक किया करिए, ठीक है, कमेंट भी आप चेक करिए करिए, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट लिंक होते हैं जो मैं वहाँ पे टैग करता हूँ, ऐड करता हूँ, तो आप उसको भी चेक किया करिए, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा कि संडे को ऐसा मैराथन आए आपके लिए जिसमें आपको पूरा एक सब्जेक्ट एक ही वीडियोस में कंप्लीट हो जाए। बाकी खुश रहिए, पढ़ते रहिए, अच्छे से मुस्कुराइए, मुस्कुराओ। <laughs> The smile is always important, you know, be be happy, always be happy. हाँ जी, तो बस चलते हैं ना, अब आप तैयारी कर लीजिए, पढ़िए, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। कमेंट में मैं इंतज़ार करूंगा ये जानने के लिए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, पसंद आई हो तो अपनी राय प्रतिक्रियाएं कमेंट में दीजिएगा, नहीं पसंद आई हो आप शिकायत भी कर सकते हैं, शिकायत कर दीजिएगा वहाँ पे, मैं सुधार करूँगा। मैं, ये फीडबैक होगा आपका मेरे, मेरे लिए, मैं वहाँ सुधार करूँगा। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बहुत शुक्रिया, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।